प्यारे बच्चों, आज आपके इन्दी साही किकी जो पर्टिकुस्कत के शर्यू, उसके पर्टिभाग का जो पहला पार्ट है, कभी उस पहले पार्ट को हम पढ़ेंगे, मैंने अलगतार से खोड़ा आपका ध्यान जो है, पढ़ी की और आख्रिश्ट करने के लिए, और खोड़ा से प्रक्राम को बदलते हुए, और पढ़ी खंड की शुरुआत की है, कभी जो की निर्बुर धारा के ग्यांस्तरी सक्खा के प्रमुक कभी हैं, ये कभी पार्ट में और एक समाच सुधार अढले हैं, इन्होंने तदकाली समाच देव्याद जो आड़पर था, जो चुआ चोग थी, जो भेरवाव था, अंदर विश्वास था, ऐसे उस अंदर विश्वास का इन्होंने बहुत ही प्रबल तरीके से विरोद किया, और सामाजिक समरस्ता इसका करने का प्यास इन्होंने उस समय किया था, जिस समय कभीर का प्रादर भुणा हुआ था, उस समय समाज में सिक्षा की कमी थी, और इसी कारण समाज जो है अंदर विश्वासों से, रूडियों से, ग्रशी था, आड़बर का बोलवला था, तो कभीर में तक तले समाज को एक नया मार दिखाया, उनका मार प्रश्व किया, हाला कि कभीर स्वयं अनपड थे, उन्होंने अपने बारे में कहा है, कि मसी कागत छुयों नहीं, कलमन लीनी हाथ, तो इससे इसमश्च होता है, कि उन्होंने इस तरह की आपचारिक सिक्सवार्त नहीं की थी, फिर भी उनको इतना घहरा, लोग अनुगों था, और आत्म ज्यान था, उस आत्म ज्यान और लोग अनुगों के आड़ार की कभीर कभीर रास में जो है, समाज को एक मैधी शक्तान की, कभीर रास रामानत की सिष्य पे ये एकेश्वर वादी थे, कभीर की जो भाशा है, वो सद्दूप्री भाशा थी, इनको भासा का डिक्टेटर अठाट काना सार पहा ला, ये आदब से अपकर, स्वादाव से उपकर थ और इस तरह से इन्होंने ज़ए अपने लोगी घ्यान के अधार पर समाज को एक नई दिशा पदा है, इनकी जो प्रमुत रचना है, उसका नाम है बीजल, बीजल जो है, वो इनकी प्रमुत रचना है, और बीजल को तीन भावों में माटा दिया है, साखी, सबद, और तीसरा, रमे, साखी, सबद, रमे, भाशा के बारे में में बताई चुकां, भाशा ज़के कबेर की, वो थे सद्धू कड़ी, सब्दू करें, इस प्रकार कभीरास ज़े, उन्होंने शमाज के नई दिशा प्रदार करते हुए, और समाज का मानदर्शन किया, वर्टमान परिपेक्ष में भी देखें, तो कभीरास के दो हैं, वो पूरी तरह से, आज के परिपेक्ष में यह खरें उतरते हैं, आज के हम देखते हैं, शमाज में बहुत सारा ऐसा अंदरिश्वास, आइदर पर छुवा चुप, इट्यादी आज में विद्धिमान हैं, और इस तरह से हम कभीरास के दोहों से, उनके बारा दीवी सिक्षा से, सामजिक सुदा रा सकते हैं, यह तो था कभीरास का है संक्षिक साहिटिक प्रीचे, जिसमें की साहिटिक उपलब दियां और साहिटियक शेतर निए कभीरास का जो योगदां ड़भा, उसके बारे में मैंने आपको बताया क्योंकि परीक्सामी साहितिक परीचे उचा जाता है तो उसमें साहितिय कारे में जो साहितिय के शेत्र में योगा पहता है और साथ ही उसकी जो साहितिक उपलब्द्या होती है उनको प्रहुत रूख से बताना पड़ता है आपका जिलपाण है इसमें कभीदास के कुल बारवोधे शंकलित किये रहे हैं जिनमें उन्होंने सद्गुरु की मनिमा का वेड़न किया है और बताया है कि एश्वर्द और गुरु में कोई अंतर नहीं होता है इस तरह से सद्गुरु की जो प्राप्ति है वो भगवान की प्रिपा से होती है इश्वर्द की प्रिपा से होती है और इश्वर्द की प्रिपा से जब सद्गुरु बिलता है तो सद्गुरु की प्रिपा से आत्म जान होता है पर आत्त ज्यान की द्वारा हम इस नस्वर संसार से मुक्ट हो करके और ईश्वर को प्राप्ट कर सकते हैं। इस तरह से उन्होंने ईश्वर और सर्गुरु की एक्ता को बताते हुए। साथ ही आत्मा पर्मात्मा की चित एक्ता पर प्रकाश डाला है। तो दूसरी तरफ मोह, द्रिश्णा, दिविधा, इट्यावी से मुक्ति पाने का उपाईवी जह हुनोंने बताया है। और वह है आत्मा से प्रभु को प्रेव इस तरह के उप्देश इन्होंने अपने दोहों में दिये। तो दूसरी तरफ इन्होंने इतके जो दोपत शंकली थे आपकी इस पार्ट में उसने कभी दास में पहले पर में आत्मा परमात्मा की चित एक्ता को अभिव्यक्ति की है। आत्मा और परमात्मा दोनों एक एक हैं। उनमें कोई भेड नहीं है। आत्मा जो है वो परमात्मा की अंच है। इस प्रकार की बात उमा ने बताई है और दोनों का जो है जिल एकात्मक स्वरूप जो है वो इस पद में व्यक्त किया है साथ ही जो दूसरा पद है इसमें इनों ने ग्यान की आंधी के रूपक के माजिक से ग्यान का महत प्रकट किया है और बतायानिकी आथमा में जॆन की आधी आती है, तो सांससरें जो माय से हम मुट्ट हो जाते हैं और त्रिशना जो है वो भी हमारी मिठ जाती है, मन की दुईदा जो है, वो समाथ को जाती है और इस तरह से हुँज़े अपने आपको पीश्वर के बहुत निकट चाहे मैंसुस करते हैं तो इस तरह से संख्षित में जो ये पार्ठ है उसकी जाहतरी में आपको जी अब हम कभीर्दास के जो दोहे या शंक्ली हैं उन दोहों की चर्चा करेगी यहां मैंने आपके सामने शामपिट पर कभीर्दास के चार दोहे जो हैं वो लिख रखें एक एक करके हम इनको पढ़े लें और साथ इसाथ इनका अर्ठ और भावार्ट समुझने की कौशिश करेगी पहला जैंका दोहा है जैसा इनके बताया है कभीर्दास की भाशा शत्रूपड़ी है और इन दोहों में जो शेरी प्रियुक्ट हुई है वो शेरी है उप्देशाद मक्षे अर्धार्ट कभीर्द अर्फार्ट में जोहों के माध्यम से समान सुधार का आत्मसुधार का उप्रियुक्ट है EXIT पहले जोहाएं कि उसमें उन्होंने गुरु को विम्यम की एक्टा को अभीवय कि लिएक कैे अर्ठाट जिस तरह से सुरुदास की तब गेशेली ने होते हैं गेशेली का मतलब जिनको हम लईपत तरीके से घा सकते हैं तो वैसे ही ये भी गेशेली की दोहें है छता आपको पता ही है इसमें दोहें एको दोहा चता है यहां पहला जो दोहा है उसको मैं आपके सामने एक बार गेशेली में आदर्स वाचत के लूप में प्रस्तुप कर रहा हूं आप ज्यान से सुनें के गुरु गोविन्द तो एक है दूजाय हूं आपकार आपा में दी जीवित मरे है तो पावे करता न कपीरा तो पावे करता दूसर बार कि ज्यान प्रकासा गुरु मिला सोजिनी कि सरी जाए जब गोविन्द की लिया है तब गुरु मिली आपाए कर बीरा तब गुरु मिली आपाए कि पीछे आगा जाई था लोगवेद के साथी आगे थे सक गुरु मिली आपाए दीपग दिया हाथी कबीरा दीपग दिया हाथी चौथा था के पूठा था पे उबया गुरु की लहरी चमगी भेरा देख्या जर जरा तब उतरी पड़े परंगी कबीरा उतरी पड़े परंगी इन दोहों को इस प्रकार से यह आप गे शरी में ना कर यार्ट करेंगे तो आपको यह बोशे सरलता से यार्दी मरें ना कर यार। और आपकी भी प्रिशन सा होगी, तो प्यारे जारथे, अब हम इन दोहों की व्याख्या पर आते हैं, सबसे पहले कोई भी दोहा है, कोई भी पध्य है, उसकी पटेव पटी को ध्यान पूरू पढ़ते हो, और उसमें से जो पठीन शब्द है, ऐसे जो पठीन शब्दों का अर्थ जो है, हमें जानने का प्रियाश करना चाहिए, तो यहां पर आप लेखें, कुरू गोविन्द तो एक है, दूजा यहू आका, यहां आका से मतत हैं शरी, आका मेती जीवित मैं, आपा से मतत हैं, अभीमान या अहिकता, तो पावे करता, यहां करता शरी, और स्वामी से मतत है कबीर का ईश्वर, तो उपरियर दौवे में, कबीर रास में, गुरू और गोविन्द इन दौनों की एकता को व्यक्त करते हुए बताया है, कि गुरू और गोविन्द दौनों हैं, दौनों में कोई अंतर नहीं, अर्थार्ट गुरू की प्रिपा से ह इश्वर की प्राप्ती होती है, और इश्वर की प्रिपा होती है, तब हमें सद्गुरू की प्राप्ती होती है। इस तरह से दोनों के प्री अंतर नहीं है, अंतर सिर्फ शरीर का है। इस तरह से जोगित अपने भीतर के अहिकार को बीटा करें। आएगा कि गुरू और गोवित इन दोनों के अंदर किसी तरह कोई बेदिया अंतर नहीं है। तो परिक्सामी आपको जो दोहे उच्छे रहते हैं, तो उसमें आपको प्रसंत लिखना पड़ता है। और प्रसंत के बार उसकी व्याक्षा और व्याक्षा के बार विशेश। तो यहां हम देखेंके कि प्रसंत कैसे लिखना। प्रसंत के अंतर तर तीम बातों को प्रकाश डाला जाता है। सबसे पहले पाठ्य पूश्चत का नाम उसके बार उसके रचीता नाम उसके बार उसका संदर बाता है। संदराब में पंतियों पिसके गारे बता रही है क्या बता रही है उसका संष्चित में जर तो प्रसम कैसे तो झ। अ हमारी आमके के सुनेंगे। उपरियोंट पंक्तियं हमारी पर्ठ उस्तर सर्यों के पज्य फ्र्ट के अध्याई एक कभीर से लिया है जिसके रचीता सत्कभीर कभीर दास ने कभीर दास ने इस दोहे में गुरू और इश्वर की मनिमा कज़र है बखान किया है यह तो हो गया इसका पसंद फिर व्याक्या व्याक्या में दोहे में नहीं जो भाव है उस भाव को हमें सरल और सहर से लिए विस्तार पूरू जहे समझाना पड़ता है फिर तीसी बाद आती है विशेश विशेश में काभ्यांस की भाषा भाषा शेली और उसके अधेरे शब्दावनी शब्दावनी के साथ ही उसके यह किसी प्रकार्वर कोई अलगका इज्ञाने प्रियुक्त हुआ है उसके बादे में इसमें बताना पड़ता है अब दूस सद्धाव देखें कि ज्ञाने प्रकासा गुरु मिला सोजी निसरी जाए जब को इंदर की आखरी तब गुरु मिली आए तब गुरु मिली आए तब गुरु मिली आए इसमें कफिरदास कहते हैं कि जब भगवान ने हमारे उपर कृपा की बगवान की जिए हमारे उपर कृपा हुई तो बगवान की कृपा से ही हमारी आत्मा के अंदर जो है ग्यान का प्रकाश उत्पर हुआ और जब हमारी आत्मा में ग्यान का प्रकाश उत्पर हुआ तब हमें जो है सद्गुरु की प्राप्ति कुई और इस तरह से जो सद्गुरु हमें मिले ने उनसे जो ग्यान की ला रहे ऐसे उस सद्गुरु को हमें अभी भूलना नहीं चालए इसमें भी गुरु की महिमा का वर्णा है कि जब इश्वर की कृपा होती है प्रभु जब हमें पर कृपा करते हैं तो उनकी कृपा से जो हमें आत्मग्यान होता है और जब आत्मग्यान होता है तब हमें सद्गुरु की प्राप्ति होती है और जब सद्गुरु की और द्याक्या में जो इसका भाव है अवार्थ है उसको आपको विस्ताथ पूर्वक सरण सहच शेवी में वर्तभी की शुगता का ध्यान रखते हुए उचित विराम जिन्हों का प्रियोग करते हुए और इसकी द्याक्या तरदी यानि इसको विश्ताथ से इसके दौाँ को समझाना है विशेश मेरी वही बात जैसे दोहें तो लिखोगे उप्रियोग्थ जो दोहें इनका प्रसंद लिखना है तो लिखोगे दोहों की भाषा सद्दूक्डी है उप्देशात्र से लिखा प्रियोग किया गया है साथ ही गुरू के महत्व को जो है इसके प्रतिवादी तर किया है तीसरा गुद्द कि पीछे आगा आजाई था लोग्रेद के साथ ही आगे थे सत्गुरू मिया दीपग दिया हाथी कबीरा दीपग दिया हाथी इसमें कबीर्दास कहते हैं कि मैं तो संसार में आगा जो संसारिक लोकिक घ्यान था एसे उन रैदिक और लोकिक परंपराओं के पीछे चल रहा था अठार संसार में आगा था एसे उन प्रचलिक लोकिक परंपराओं का अनुकरण किया हैं मैं उन्ही प्रचलाओं के पीछे पीछे चल रहा है उन्ही प्रह कर रहा कि इतनी मुझे इसवय की पिर पास सब्रों इंह और जब मुझे सब्रों मिले तो उन्होंने मुझे ग्यान रूपी दीपक दिया और जब ग्यान रूपी दीपक उन्होंने मेरे हाट में दिया तो उस ग्यान रूपी दीपक के मार्यम से मेरे आत्मा में ग्यान का प्रणाश हुआ और जब से मेरे आत्मा में आत्मा ग्यान उपत हुआ तब मैंने उस संसारिक लोग के परंपराओं का जिसका मैं अनुकरण कर रहा था उनको छोड़ वे दिए और तब अस्चार प्रिने जहें संदुरू के बताये हुए ज्ञान को अपना कर और उसी ज्ञान के आदार को जहें मैं इस संसार सागर से पाद करने का प्रियासर करना इसमें आप देख रहे हैं यह जो लिपक दिया इसमें रूपक अलंकार है जब रथा वीपक से मतलब है क्यान रूपी दिपक ज्यान पीपक यह दीपक के ऊपर ग्यान का आरोप की अभेया है उपमें पर उपमान का अभेंज आरोप होने के गार और यहां पर रूपत लखा ताम देखरें कबिर्गास कहते हैं कि हमें सांसारी दौकिक परणपराओं का अंदार अंदरण नहीं करना चाहिए संसार में रहते हुए सर्गुरु की क्रीपा से जो आत्मग्यान होता है उस आत्मग्यान के आदार पर विचार कर सोच कर और आत्मग्यान के आदार पर हमें संसार पर अपना जीमत पीताते हुए इस संसार सागर से बाल उतरना चाहिए तो इसमें भी सर्गुरू की मनिमां का वेड़न करते वे और गविर्दास ने ऐसे हों परवपराओं के पीछे चलने के लिए मना किया है कि जो परवपराओं चले आ रहे हैं ऐसे हों परवपराओं का हमें अंदान कलड़ नहीं करना चौथा कि पूड़ा था पे उबरा गुरू की लहरी चमकी भेरा देख्या जर जरा कभीरा उत्री परवपराओं की इसमें कभीर्दास कह रहे हैं कि मैं जब इस संसार साघर में आया है तो इस संसार साघर में आउअगा तकी और इस संसार साघर को जो है करें ऐसे उस महो माया की जो बहुत बड़ी नाव काई आस उस महो माया की नाव में बैठ करके बेरा सबत होता है बड़ी और बेरा लें जलुँ कि होता है कमजोर जरजर तो कभी कह रहा है कि में भी संसार में आया और संसार में आकर मैंने भी संसारी प्राणियों की तरफ महमाया में डूब कर और उस महमाया रूपी नाव में बेट तरफ उस बेड़े में बेट तरफ और ऐसी उस जरजर नाम से जो है इस संसार को पाल करने का भ्यासत किया है अलाकि ऐसे उस बेड़े में जो जरजर था बेड़ते हुए मैं उस नाव में दूर नहीं वाता था कि इतने में गुरू की प्रिपा हुई मेरी आत्मा में जो है ग्यान की एक लहर उपत हुई लहर चमक रुखी और उस ज्यान की लहर के चमकने से मुझे आत्म ज्यान हुआ और मैं तुर्ण उस जरजर बड़ी नाव से उतर गया उतर पड़ा और मैंने जहें गुरू के बताया हुए उस संसार का अनुदरण किया और इस तरह से ने डूबता डूबता जो है बच गया उबर गया ते रही है कबीर निया मताया है कि संसार एक साकर है और मुहमाया रूपी जो नाव है उसमें वेटने लोग इस संसार सारु को पार करना चाहते हैं जब कि मुहमाया कि वह नाव जर्जर होती है ऐसे हैं संसार की सरण में जाना चाहिए जब संसार की क्रिपा होती है तो आत्मा के अंदर ग्यान की लहर उत्पन होती है और जब ग्यान की लहर उतन होती है तो सौवारे के ऐसी इस्तिती में हम इस संसार सागर में डूपते नहीं है बनकि संसार सागर से पार उतर जाते हैं तो संसार सागर से पार उतर में के लिए शद्गुरू का सहारा जरूरी होता है सद्गुरू के बारा जो ग्यान किया जाता है उस ग्यान के बारा ही हम संसार सागर से फार उतर सकते हैं तो अब तक आप में रेखा कभी ग्यान के जिए चारो दोगे इन्हों में हम चारो दोगे कभी ग्यान के ग्यान का महप जो तिपादिक किया है तो निश्चिक तोर पर गुरु के ज्ञान से आत्मी ज्ञान से ही हम इस संसार सागर से पार उतर सकते हैं कभी के जो शंक्ली दोहे हैं जो पठिक दोहे हैं वो वर्तमां प्रश्टी से भी महत्वर रखते हैं वर्तमा परश्टी से भी उनका उतना ही महत्वे जितना तबकाली परश्टी से था आज भी हम देखते हैं कि संसार में अनेक ऐसी रोदियां अंदुविश्वास परंपराएं विद्यमान हैं जिनका हम अंपरण करते हैं तैसे प्रोडियों से मुक्त मुने का उपाई कविर्दास के इन दोहों में बताया है तो दिश्टिक दोड़ पर बाप भी जए इन दोहों के द्वारा जो उपदेश कविर्दास के दिया है इसको आतनुशाद करेंगे परिकसा की द्रश्टि से हुए और आप इनको हाथ पुशाद करें निश्टिक द्वारा ने आरी होगी मैंने आपको जो बताने का प्रियास किया है आपने समझने की कोशिष की होई दखिया